Hello Friends, मैं शताब्दी, Shatabdidaakitchen में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
तो फ्रेंड्स, आज मैं एक वेज रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये आपने पहले कभी भी कहीं देखी नहीं है और ना खाई है। ये मैंने बनाया है जिससे पेठा बनाया जाता है ना, उसको बंगाली में कहते हैं चाल कुमड़ा। उसके साथ मैंने चने की दाल के पकौड़े बना के एक सब्जी बनाई है। खाने में बहुत टेस्टी है और अगर आप इसको एक बार बनाएँगे तो बार-बार बनाएँगे। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलते हैं किचन में। तो रात को ही मैंने चने की दाल को भिगो दिया था। तो यहाँ मैंने देखिए एक कप से थोड़ा सा कम चने की दाल भिगोया है। इसको मैं मिक्सी के जार में ले लेती हूँ और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। इसमें ज्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि मैं इससे पकौड़े बनाने वाली हूँ। तो मैंने इसको पीस के रख लिया है। और इधर देखिए ये चाल कुमड़ा है, इसको मैंने कल आधा एक और रेसिपी बनाई है, वो भी मैं आपसे, आपके साथ शेयर करूंगी। तो इसको पहले मैंने अच्छे से धो लिया, फिर से उसके बाद छील लेती हूँ और इसको एकदम बारीक बारीक जैसे लौकी काटते हैं ना, उसी तरह से बारीक बारीक मैंने इसको काट लिया है। कढ़ाई में ले लिया है सरसों का तेल और इसमें मैं अब जो मैंने दाल पीसा था, चने की दाल पीसी थी ना, उसके पकौड़े में फ्राई कर लूंगी। रेसिपी बहुत इजी है। मेरी सारी रेसिपीज बिल्कुल घरेलू होती है ताकि आपको महंगे महंगे सामान बाहर से लाकर खरीद के रेसिपी ना बनाना पड़े। घर में ही चंद सामान से ही मेरी रेसिपीज बनके तैयार हो जाती है। मैं जो भी बनाती हूँ सब सारी की सारी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो खाने में बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स। अगर रेसिपी अच्छी लगे लाइक कमेंट्स जरूर किया कीजिए। तो यहाँ मैंने पकौड़ों को डाल दिया है, ये देखिए। और इधर दिखा रही हूँ मैंने आलू भी काट लिया है। दो बड़े आलू को छोटे-छोटे पीसेस में काट के यहाँ मैंने पानी में भिगो के रखा है। यहाँ एक मैंने मसाला तैयार किया है, जीरा, टमाटर, हरी मिर्च और अदरक का, इसको अच्छे से पीस लिया था। उसके बाद देखिए पकौड़ों को तल तल के मैंने, मतलब बाई जितने जितने पकौड़े हैं उनको तल कर मैं रखती जा रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े होते हैं चने की दाल के। चने की दाल के पकौड़ों के कई रेसिपीज होती है, पर आज मैंने जो है, जो चाल कुमड़ा होता है ना, उसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है। चाल कुमड़ा के भी बहुत सारी रेसिपीज होती है, मेरे चैनल में आपको कई सारी रेसिपीज मिल जाएंगी। तो यहाँ देखिए पकौड़ों को मैंने पलट लिया है और एकदम जैसे रेड रेड कलर का हो ना, उसी तरह से इसको फ्राई करना है। अगर रेड कलर के नहीं होंगे तो ये कुरकुरे से, क्रिस्पी से नहीं बनेंगे। तो मैं इनको अब प्लेट में उठा के रख रही। तो सारे के सारे पकौड़े तल लिए हैं और प्लेट में मैंने रख लिया है।
जितने भी बाकी थे उनको भी तल के मैंने रखा है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब चलिए आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो अब यहाँ पर मैं तेल में जो आलू है ना उनको मैं फ्राई कर लूंगी। आलू का कच्चापन दूर करने के लिए हर एक सब्जी में मैं आलू को जरूर फ्राई करती हूँ। अब इसमें मैं ले लूंगी जो मैंने मसाला पीसा था उसका दो चम्मच, बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे मसाला ले लिया है। बहुत सारा मसाला इसमें नहीं डालना है, एक चम्मच मैंने डाला है धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने डाला है जीरे का पाउडर, डाला है हल्दी और नमक। फिर इसको अच्छे से फ्राई किया है। बहुत ही आसान रेसिपी है और देखिए घर के मसालों से ही ये बनके तैयार होता है। गर्मा गर्म चावल के साथ इसको खाइए, बस आपको कोई और सब्जी की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला है ताकि मसाला जल ना जाए। गैस का फ्लेम हमेशा मैं मीडियम में ही रखती हूँ। उसके बाद इसको अच्छे से जैसे फ्राई हो जाता है तो चाल कुमड़ों को लेके मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। लौकी तो बहुत जल्दी सीज जाता है, लेकिन चाल कुमड़ों को सीजने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने एकदम बारीक बारीक इसको काटा है। अब इसको मसाले, जो मसाला है उसके साथ अच्छे से मैं मिक्स करूंगी। अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको मसाले और आलू के साथ। आलू भी डालना जरूरी होता है, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मैं इसको ढकूंगी और करीबन फाइव मिनट के बाद देखिए इसको फिर से एक बार ऊपर और नीचे कर देती हूँ। इससे क्या है, ये अच्छे से सीज जाए और मसाला इसके अंदर तक चला जाए। उसके बाद फिर से ढकने के बाद फाइव मिनट के बाद अब ढक्कन खोलती हूँ। अब देखिए इसको जब ऊपर नीचे करती हूँ तो मैं इसमें इसको मैं चेक भी कर लूंगी कि ये सीजा है कि नहीं। आलू के सीजने का मतलब होता है कि चाल कुमड़ा भी अच्छे से सीज चुका है। अब मैं इसमें जो है, जो मैंने पकौड़े तल के रखे थे वो ऐड कर देती हूँ। है ना इजी रेसिपी फ्रेंड्स, जरूर इसको ट्राई कीजिएगा। अब इसको अच्छे से पहले मिला लूंगी। पकौड़े थोड़े से क्रिस्पी है तो थोड़ा सा नरम करने के लिए और जो मसाले हैं वो भी पकौड़े के अंदर तक भी चला जाए, इसलिए मैं इसको थोड़ी देर के लिए ढकूंगी, मतलब दो से तीन मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। तो मैंने ढक दिया है, दो तीन मिनट के बाद ही ढककर मैं हटा लेती हूँ। तो ये देखिए सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है। एकदम कम टाइम में, मतलब दस मिनट भी नहीं लगते हैं सब्जी को बनने में। आप इस सब्जी को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए पकौड़े भी नरम पड़ गए हैं और इसको अब मैं सर्व करूंगी। उसके पहले क्या करना है कि इसमें मैं डालूंगी अब एक चीज और।
यहाँ देखिए गुड़ डाल रही हूँ, इससे थोड़ा सा जो है था ना बैलेंस हो जाता है इसका टेस्ट। और दो चम्मच मैंने घी डाला है। इससे आप एक बार डाल के सब्जी में जरूर बनाई बनाइएगा, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और एक अच्छी सी खुशबू भी आती है। गर्मा गर्म चावल में ये सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आप एक बार इस सब्जी को बना के जरूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ देखिए सब्जी बन चुकी है, अब मैं सर्व कर लेती हूँ। तो गर्मा गर्म सब्जी बन के बिल्कुल रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक, कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।